देखिए आज का पहला नंबर क्वेश्चन देखिए और आंसर दीजिए। सर जी बताइए BSPCL में, चलिए उस सब के ऊपर हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। अभी चलिए अभी क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है ना। अभी क्वेश्चन देखते देखिए, बताइए पहला का आंसर बताइए, बताइए क्या होगा इसका आंसर, जल्दी डू फास्ट। पूरा डिस्प्ले नहीं दिखता है, क्यों दिखता तो है पूरा डिस्प्ले, दिख तो रहा है, सामने दिख रहा है तो। अच्छा थोड़ा सा कट रहा है इधर, इधर कंटेंट है नहीं, अगर थोड़ा कट रहा है लीजिए हटा दिए, इधर नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं, पूरा दिख रहा है। चलिए बताइए आंसर बताइए क्या आ जाएगा। असेंबलर नहीं, एकदम गलत है, एकदम में गलत है तो क्यों असेंबलर होगा। देखिए हम आपको तीन चीज बताए थे, एक तो बताए थे क्या, असेंबलर बताए थे, क्या बताए थे, असेंबलर। असेंबलर का काम क्या होता है आपका, इसका काम क्या होता है, इसका काम क्या होता है, असेंबली लैंग्वेज को किसमें, मशीन लैंग्वेज में या लो लेवल लैंग्वेज में करना, किसमें आपका, यानी कि असेंबली लैंग्वेज, लैंग्वेज को किसमें करना, मशीन लैंग्वेज में, मशीन लैंग्वेज, लैंग्वेज है, इसी को बोल सकते हैं आप लो लेवल लैंग्वेज में करना, ठीक है। दूसरा चीज हम आपको क्या बताए थे, इंटरप्रेटर। देखिए इंटरप्रेटर, इंटरप्रेटर, यही तीनों चीज याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन आएगा तो इसी तीनों चीज से आएगा, ठीक है ना। दूसरा हम क्या बताते हैं, इंटरप्रेटर। इसका काम क्या होता है आपका, इंटरप्रेटर का काम क्या होता है, तो इसका काम होता है आपका high level, high level, level language, high level language को क्या करना, लो लेवल लैंग्वेज में बदलना। हाई लेवल लैंग्वेज को low level, low level, level language, language में बदलना, लो लेवल लैंग्वेज में बदलना। क्या हाई लेवल लैंग्वेज को किसमें, लो लेवल लैंग्वेज में। लेकिन ये लाइन बाय लाइन काम करता है। कैसे करता है ये, लाइन बाय लाइन या स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट ये बदलता है। कैसे, हाँ लाइन बाय लाइन। कैसे, line by line, line by line, या फिर और क्या, तो statement by statement, statement by statement by statement. ये हो गया दो गो। तीसरा नंबर पे आपको क्या है, असेंबलर। मैं कहां लिख दूं, यहां लिख देता हूं, ठीक है ना। ये देखिए असेंबलर हो गया, इंटरप्रेटर, कंपाइलर। तीसरा नंबर पे क्या आपका, कंपाइलर, कंपाइलर आपका।
कंपाइलर। देखिए कंपाइलर का काम क्या होता है, तो इसका भी काम होता है आपका हाई लेवल लेवल लैंग्वेज लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में करना, लो लेवल लेवल लैंग्वेज में करना, ठीक है ना। लेकिन ये एक ही बार में पूरा प्रोग्राम को कर देता है। ये क्या करता है, ये आपका एक ही बार में पूरा प्रोग्राम, पूरा प्रोग्राम को कर देता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले बात क्या है, देखिए इंटरप्रेटर और आपका कंपाइलर दोनों क्या करता है, तो हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में ही करता है। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन में देखिएगा तो आपका कंपाइलर कहीं ऑप्शन में दिया ही नहीं है, और यहाँ पे भी क्या कर रहा है, उच्च स्तरीय मतलब हाई लेवल लैंग्वेज को किसमें बदल रहा है आपका, यानी कि ट्रांसलेट कर रहा है किसमें आपका लो लेवल लैंग्वेज में, यानी कि एग्जीक्यूटेबल लैंग्वेज में कर रहा है। इसके मतलब क्या, कंप्यूटर किस भाषा को एग्जीक्यूट करता है, लो लेवल लैंग्वेज को। तो कहने का मतलब यह हाई लेवल लैंग्वेज से। सर क्वेश्चन ये क्लियर नहीं कर रहे हैं कि किसमें किसमें कन्वर्ट करना है कंपाइलर। तो ये समझिए ना, क्वेश्चन एग्जीक्यूटेबल बोल रहा है ना सर, लेफ्ट साइड में डबल क्लिक, देखिए यहाँ देखिए, अरे इतना बोल रहा है ना कि हाई लेवल लैंग्वेज को ट्रांसलेट कर रहा है कंप्यूटर के समझने योग्य में, तो इसका मतलब जब हाई लेवल से लो लेवल में आ रहा है तो ऑप्शन ये हो सकता है इंटरप्रेटर हो सकता है, और नहीं तो आपका कंपाइलर। अब कंपाइलर ऑप्शन में दिया ही नहीं, कहीं कंपाइलर दिया है नहीं दिया है, असेंबलर तो हो ही नहीं सकता, तो कंपाइलर नहीं दिया तो इसके मतलब आंसर क्या हो जाएगा, इंटरप्रेटर ऑप्शन हो जाएगा। अगर कंपाइलर और इंटरप्रेटर दोनों ऑप्शन में होता तब फिर क्वेश्चन में क्लियर करना पड़ता है कि वो एक के बारे में एग्जीक्यूट कर रहा है या लाइन बाय लाइन या स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट में कर रहा है। थोड़ा फास्ट कीजिए सर। हाँ फास्टे हैं, अरे फास्टे हैं, क्या करें, धक्का दे दे क्या? समझ गए बातों को? तो इतना बात आपको ध्यान में रखना है। तो आप असेंबलर भी समझ गए, कंपाइलर, इंटरप्रेटर आप सब समझ गए। अगर ट्रांसलेट का क्वेश्चन आता है तो यहीं से आता है, अगर इतना बात देख लिए तो निश्चित रूप से आपका प्रश्न क्या होगा कि बन जाएगा, ठीक है ना। चलिए हो गया, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, बताइए दूसरा नंबर का आंसर बताइए, बताइए दूसरा नंबर का बताइए। हाँ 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 धक्का देना पड़ेगा तब ना तेज होगा। बताइए दूसरा नंबर का आंसर तो बताइए। अरे बताइए गुरु, दूसरा नंबर का आंसर बताइए। हाँ सर बैकग्राउंड कल से चेंज कर दीजिएगा। हाँ अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। चलिए।
कोई नहीं बताया आंसर। बी सी दो को क्यों बोल रहा है बे? अगर आपका vital information resource under siege, ये क्या है? वाइटल, अरे यहाँ इंटरचेंज लिखा है ना, तो क्या आ जाएगा? बी। क्या आता है? वायरस का मतलब क्या आता है? वाइटल। देखिए वाइटल का मतलब जो महत्वपूर्ण है, वाइटल और इंफॉर्मेशन मतलब जो आपका सूचना है, रिसोर्स मतलब जो आपके पास पड़ा हुआ है, और अंडर सीज मतलब वो अपने अंदर में ले लिया। कहने का मतलब वायरस आपके कंप्यूटर में गया और वो कहा अब आपका जरूरत हमको नहीं है, जो जो हमको जरूरत है वो हम डायरेक्ट लेकर के चले जाएंगे, परमिशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। वही क्या है? वायरस। वायरस एक टाइप का आपका चोर है जो आपके घर में घुस गया एक बार तो बिना आपसे पूछे हुए आपका सारा डाटा लेकर के जा सकता है। वही क्या आपका वायरस, वो क्या आपका वायरस है। समझ गए? तो आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, vital information resource under siege. Vital का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है इंपोर्टेंट, यानी कि जो महत्वपूर्ण चीज होता है ना उसी को क्या बोलते हैं? वाइटल बोलते हैं। जैसे कि मान लीजिए कार चला रहे तो कार में एसी ना रहेगा तो चलेगा, ब्रेक के बिना चलेगा? अरे ब्रेक के बिना चलाइएगा ना तो ठोक दीजिएगा किसी को, तो वहां पे वो क्या हो गया? इसेंशियल पार्ट हो गया, यानी कि वाइटल पार्ट हो गया। समझ गए बातों को ना? असर रिप्लाई क्या रिप्लाई चाहिए आपको? क्या रिप्लाई चाहिए? चलिए यहाँ पे देखिए हो गया ऑप्शन आपका क्या? वी। अगला आंसर बताइए, बताइए। कह रहा निम्न में से किस प्रकार का नेटवर्क अधिकतम जो है भौगोलिक क्षेत्र को कवर करता है? हम कल बताए थे कि मैक्सिमम अगर ज्योग्राफिकल एरिया की बात करें, अच्छे से एक्सप्लेन करके समझाते तो टाइम तो लगेगा। हाँ ठीक है, सही बात है, चलिए हाँ एकदम सही है, मैं आपसे सहमत हूँ। देखिए कह रहा है कि निम्न में से किस प्रकार के नेटवर्क अधिकतम ज्योग्राफिकल एरिया, मतलब आपका लार्ज ज्योग्राफिकल एरिया जो है किस नेटवर्क के द्वारा कवर किया जाता है, ये आपको बताना है। ठीक है, वैन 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 डी डी छा गया, छा गया। अरे आप लोग का मेहनत देख करके तो हमको खुद भी पुराना दिन याद आ रहा है। देखिए मैन का मतलब क्या होता है आपका, यानी कि मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, समझ गए? इसका मतलब क्या है? मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क मतलब ये एगो सिटी को कवर करेगा। क्या आपका सिटी, अगर कहीं लिखा है सिटी, गांव, विलेज, ये सबको कवर करेगा तो कौन आपका मैन। यहाँ पे आपका क्या, क्या है? पैन मतलब personal, personal area network, personal आपका एरिया नेटवर्क। इसके मतलब जो आपका <clears throat> खुद भी आप मान लीजिए आप अपने कंप्यूटर से अपने मोबाइल को कनेक्ट किए हैं तो आपका पर्सनल एरिया नेटवर्क हो गया ना, ऐसे थोड़ी है कि दूसरों को पड़ोसी आके कनेक्ट कर लेगा, नहीं ना। तो आपका पैन मतलब पर्सनल एरिया नेटवर्क हो गया। लैन का मतलब क्या होता है आपका, <clears throat> मतलब लोकल, लोकल एरिया नेटवर्क होता है। क्या होता है आपका? लोकल एरिया नेटवर्क होता है। इसके मतलब इसका स्मॉल ज्योग्राफिकल एरिया के लिए होगा। किसके लिए होगा ये आपका? स्मॉल, स्मॉल स्मॉल ज्योग्राफिकल एरिया के लिए। अगर पूछा रहता छोटा ज्योग्राफिकल एरिया, बड़ा नहीं बोल करके छोटा बोला रहता, क्वेश्चन नंबर आठ एक बार आ, देख लीजिएगा, ऑप्शन बी होगा। कौन सा सेट का ऑप्शन आठ बोल रहे हैं इसमें? तो अभी क्वेश्चन नंबर दो ये तीन पढ़ा रहे हैं। सेट नंबर लिख दीजिए, क्या नाम है? शिवराज। आप सेट नंबर एक बार लिख दीजिए, कौन सेट के कह रहे हैं आठ नंबर देखने के लिए, ठीक है। ऐसे में क्या पता चला, हम तो भर दिन कंप्यूटर पढ़ाते रहते हैं, क्या पता चलेगा। चलिए देखिए यहाँ पे देखिए ये क्या हो जाएगा, स्मॉल मतलब छोटा ज्योग्राफिकल एरिया के लिए बात करता तो ये हो जाता, ठीक है। अगला देखिए, अगला आपका वैन है, मतलब आपका वाइड एरिया, एरिया आपका नेटवर्क, मतलब वाइड का मतलब क्या, वेरी लार्ज ज्योग्राफिकल एरिया के लिए। कहने का मतलब क्या आपका, अगर यहाँ बोलेगा ना कि वेरी लार्ज, वेरी आपका लार्ज जियोग्राफिकल, जियोग्राफिकल एरिया की बात करेगा ना, वेरी लार्ज जियोग्राफिकल एरिया, तो आंसर क्या होगा आपका वैन। और अभी जो आप लोग आंसर दिए हैं मैक्सिमम लोग सही दिए आपका क्या वैन। और ये क्वेश्चन कई सारे एग्जाम में आया है, तो हम तीनों चारों आपको हर जगह एक्सप्लेन करते हुए चलते हैं। मान लीजिए पूरे देश को कनेक्ट करना है नेटवर्क से, या मतलब विदेश को, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा ज्योग्राफिकल एरिया में कनेक्ट करना है, तो आप किसका यूज करेंगे, WAN, WAN, WAN dear, WAN, ठीक है। Very very nice class sir ji, thank you, thank you so much आपको, थैंक यू। चलिए आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन का आंसर बताया जाए। यहां अगर कोई भी फंसे, ठीक है ना, तो सजा आपको मिलेगा। सर आप अपने मोबाइल में वीडियो देखिए, मोबाइल में वीडियो देखिए, क्या दिक्कत हो रहा है एक बार देख ले। आप बहुत बार बोल दिए, बहुत बार बोल दिए आप शैलेंद्र जी, देख ले एक बार थोड़ा सा कहाँ दिक्कत हो रहा है। रुकिए रुकिए रुकिए, बाकी लोग को भी मोबाइल में कट रहा है वीडियो, क्या बताइए जरा, वीडियो कट रहा है मोबाइल में क्या? ना बिल्कुल नहीं कट रहा है, एकदम क्लियर दिख रहा है आपको। मैं क्यों कट रहा है? अरे एकदम क्लियर दिख रहा है, देखिए एकदम क्लियर दिख रहा है हमारे मोबाइल में, कहाँ कट रहा है कहीं? एकदम अच्छा दिख रहा है, नहीं कोई प्रॉब्लम है, आप अपना मोबाइल चेक करिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्लियर दिख रहा है, क्लियर सबको क्लियर दिख रहा है। चलिए हाँ आपके कमेंट पर ध्यान है। चलिए यहाँ देखिए विकास जी, हम बोर्ड पर ध्यान देखिए, आपके कमेंट पर देखिए। कह रहा आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, एग्जाम में छा जाता है क्वेश्चन। कह रहा आईपी एड्रेस फोर की लंबाई कितना होगा? अब यहाँ जिसको लंबाई खाली याद होगा उसका काम गड़बड़ हो जाएगा। तो क्या होगा देखिए, सबसे पहले ये पता रहना चाहिए क्या होगा, इधर एक्सप्लेन करेंगे, इधर इधर कर देते, देखिए इधर कर देखिए, आपका एक तो होता है आपका बीट, ठीक है ना, बीट आपका सबसे छोटा होता है, क्या होता है, सबसे छोटा मेमोरी यूनिट होता है, यानी कि सबसे आपका छोटा, सबसे आपका छोटा।
सबसे आपका छोटा मेमोरी मेमोरी यूनिट है, ठीक है। और आपका एक निबल निबल बराबर कितना होता है? चार आपका बिट्स होता है। और आपका एक बाइट बाइट बराबर एट आपका बिट्स या फिर आपका हाफ निबल होता है। समझ गए? ये तीनों लाइन याद रखिएगा क्योंकि एग्जामिनर बहुत होशियार है, यहाँ पे ले जाकर के आपको फंसा देता। अगर इतना पता हो गया तो बाकी काम आपका हो जाएगा। देखिए तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या पूछ रहा है? आईपी एड्रेस ना, तो हम यहाँ पे डिस्कस कर देते तो आपका पहले आईपी एड्रेस देखिए यहाँ पे डिस्कस कर दे। देखिए एक तो होता है आपका आईपी फोर, आईपीवी आपका वी फोर होता है, ये आपका कितना होता है? तो बत्तीस आपका बीट का होता है, ठीक है। और इसको क्या बोल सकते हैं? तो इसमें आठ से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा? चार। तो आपका चार बाइट भी इसको बोल सकते हैं, या फिर क्या बोल सकते हैं? देखिए चार से भाग दीजिएगा तो कितना हो जाएगा आपका? आठ आपका निब्बल हो जाएगा, निब्बल। तो ये तीनों याद रखिएगा, ये प्रश्न मैं नहीं पूछ रहा हूं, परीक्षा में पूछा गया है। किसने? परीक्षा में पूछा गया, ठीक है ना। चलिए तो ये तीनों समझ गए, ठीक है। आईपी का मतलब क्या होता है आपका? आईपी का मतलब होता है आपका इंटरनेट, इंटरनेट प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल। और प्रोटोकॉल का मतलब क्या होता है? इंटरनेट पे जितना भी आ, मतलब नियम कानून है, रूल रेगुलेशन है, वो सब क्या आपका अन्य की प्रोटोकॉल। सर शॉर्टकट की का स्पेशल रिवीजन करवा दीजिए, ठीक है। एक दिन हम जैसे दस क्वेश्चन लाते हैं ना, इसके जगह पे एक दिन हम आपका शॉर्टकट किए करवा देंगे, ठीक है। अब खुश ना? चलिए आगे देखिए, हो गया। एक और होता है आपका क्या? आईपी भी आपका <clears throat> ये फोर हो गया। एक होता है आपका, ये एक नंबर पर लिख लीजिए, दूसरे नंबर पर लिख I P V आपका सिक्स होता है। ये कितना होता है? एक सौ आपका अट्ठाईस बिट्स बोलिए, या फिर कितना बोलिए, सोलह आप इसको बाइट बोलिए, या सोलह बाइट है तो निबल कितना बोल सकते हैं? यहाँ देखिए चार बाइट था तो आठ निबल, तो सोलह बाइट है तो कितना, बत्तीस आप इसको निबल बोल सकते हैं, निबल बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो ये चीजें आपको क्या करना याद रखिएगा। जब इतना चीजें आप याद रखेंगे ना I P V four से और I P V six से, तो आपका आईपी से आने वाला क्वेश्चन नहीं छूटेगा परीक्षा में। क्या होगा? आईपी से आने वाला प्रश्न आपका परीक्षा में नहीं छूटेगा, ठीक है। चलिए सर सतीश को ब्लॉक करिए। नहीं नहीं नहीं, अरे पढ़िए सब लोग ध्यान से, हाँ हाँ पढ़िए पढ़िए पढ़िए, सारे सबको पढ़ने दीजिए, क्यों ब्लॉक करे? कोई एगो दूगो होते हैं थोड़ा फालतू मैसेज कर लेते हैं, लेकिन वो भी समझ जाते हैं थोड़ा ही देर में, क्योंकि देखिए अगर सिलेक्शन नहीं हुआ आपका ना तो आपके हाथ से सब कुछ निकल जाएगा, इतना जान लीजिए, ठीक है। तो मस्ती ज़्यादा मत करिए अभी, ठीक है। जितना सीरियस से पढ़ाते उतना सीरियस से आप लोग पढ़िए। क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ठीक है ना।
परीक्षा में आपको हम याद आएंगे, इतना जान लीजिए, ठीक है ना। अगर मेरा पीडीएफ रिवीजन करके गए और क्लास कर लिए तो परीक्षा में आपको हम याद आएंगे कंप्यूटर वाले में, ठीक है ना। हाँ, यही आपको डायरेक्ट फोटो दिखाई देगा, ये पीछे में बैकग्राउंड में, हाँ ये थोड़ा सा मतलब नीला कलर का और सामने हमारा फोटो और ये सब क्वेश्चन दिखाई देगा। चलिए आगे देखिए, चलिए आगे देखिए। अगर आपका डीबगिंग, डीबगिंग निम्नलिखित में से किसके लिए प्रयुक्त होने वाला आपका एक शब्द है? डीबगिंग। देखिए बगिंग का मतलब क्या है? <laughs> बगिंग का मतलब क्या होता है आपका? बगिंग का मतलब होता है कि कंप्यूटर प्रोग्राम में कोई भी एरर आ जाना आपका क्या बगिंग कहलाता है। डीबगिंग का मतलब क्या? उसी एरर को सुधारना। मतलब होता है ना कि बगिंग, बगिंग मतलब एरर आ जाना और डीबगिंग मतलब उसको ढूंढ करके सुधारीकरण करना आपका डीबगिंग कहलाता है, ठीक है। देखिए तो डीबगिंग में क्या होगा, हम एरर को, त्रुटि को क्या करेंगे, दूर करेंगे। जो एरर आ गया है ना उसको क्या करेंगे, दूर करेंगे, यानी कि एरर को फिक्सिंग करेंगे। फिक्सिंग एरर, फिक्सिंग का मतलब क्या है कि पहले ढूंढ लेना और उसके बाद उसको निकाल करके बाहर करना ही आपका क्या कहलाता है, फिक्सिंग एरर आपका कहलाता है, ठीक है। तो बग का मतलब क्या होता है, देखिए यहाँ पे आपका क्वेश्चन नहीं लिखा, यहाँ पे देखिए डीबगिंग लिखा है, तो यहाँ इसमें जो इतना सा जो देख रहे हैं ना, ये बग देख रहे हैं ना, ये बग यानी कि बग का मतलब होता है कंप्यूटर में बग का मतलब क्या होता है आपका, एरर होता है। यहाँ पे जो देख रहे हैं देखिए बग का मतलब कंप्यूटर में क्या होता है आपका, एरर। बग का मतलब क्या होता है, एरर। बग का मतलब, मतलब क्या होता है आपका, एरर होता है कंप्यूटर में। और डीबग का मतलब क्या होता है, डी आपका डीबग का मतलब क्या होता है, मतलब एरर को ढूंढ कर निकालना, बाहर करना, यानी कि एरर, एरर को ढूंढ कर, ढूंढ कर आपका बाहर निकालना, निकालना या एरर को फिक्स करना। ये एरर होता कहाँ है, जब हम प्रोग्रामिंग करते हैं ना तो प्रोग्राम में होता है। कहाँ होता है, प्रोग्राम के अंदर, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए, तो आंसर क्या हो जाएगा बबुआ, आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा सर जी, लिखिए अच्छा से। हाँ अच्छे से तो लिखिए, देखिए ना का यानी कि bug, B U double G, bug का मतलब होता है एरर, और डी बग का मतलब क्या होता है आपका, एरर को ढूंढ कर बाहर निकालना, ठीक है। एक दो क्लास आप कर लीजिए, उसके बाद मेरा थोड़ा बहुत इधर उधर राइटिंग होगा वो आपको अपने आप समझ में आने लगा। सर ये वीडियो एप्लीकेशन पर डाल दीजिए, यूट्यूब पर देख लीजिए ना, एप्लीकेशन पे हम पीडीएफ डलवा देते हैं, ठीक है, एप्लीकेशन पे पीडीएफ डलवा देते हैं, ठीक है ना। चलिए वीडियो यहीं देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट बना हुआ है, ठीक है ना, प्लेलिस्ट देखिएगा उसमें सुजय सर लिखा हुआ है, ठीक है ना, इंजीनियर सुजय सर उसमें लिखा हुआ होगा। अगर वो ना मिलेगा आज हम उसमें कंप्यूटर जोड़वा देते ताकि आपको अच्छा रहेगा, आसानी रहेगा खोजने में। उसमें और भी वीडियो डाला गया, सब वीडियो आपको देख लेना है।
जो भी वीडियो डाला हूँ सब क्वालिटी ही है, ठीक है ना। चलिए अगला देखिए, अब देखिए पांच गो आपका क्वेश्चन हम फंडामेंटल से दिए हैं और पांच गो क्वेश्चन देंगे थोड़ा एक्सपेरिमेंट टाइप का, हर दिन ये काम आपका चलेगा। इसमें हम एक दो जगह आपको M S Excel, power point ये सब भी दिखाएंगे भी, ठीक है ना, ताकि थोड़ा थोड़ा आप लोग को आदत लग जाए, ठीक है। एम एस एक्सेल 2016 की आपका वर्कशीट में क्या आपका देखिए यहाँ पे बुक की यानी कि कई प्रविष्टियां हैं, यह बुक होना चाहिए था। ऐसे सभी उदाहरण को ढूंढने और बदलने के लिए आप क्या करेंगे? जैसे कि मान लीजिए आप टाइपिंग कर रहे थे, मतलब कुछ लिख रहे थे, उसमें कोई शब्द आया था, मतलब बुक लिखना था। क्या लिखना था आपको? ओरिजिनल में एक्चुअली आपको बुक लिखना था, लेकिन इसके जगह आपका ये ये लिखा गया, बुक लिखा गया। कहने का मतलब क्या, ये एरर हो गया। तो आप चाहते आप जितना भी जगह पूरे पेज में लिखे हुए, तो आप चाहते क्या है कि रिप्लेस कर ले, कि ये इस वर्ड को इससे आपको रिप्लेस कर ले, मतलब इसको हटा दे और इसको नया ले आए, ऐसा आप चाह रहे हैं, ठीक है। तो उसके लिए शॉर्टकट की क्या होगा? कितने लोग चाहते हैं कि हम आपको उससे दिखा दें? कितने लोग चाहते हैं प्रैक्टिकल दिखा दें? चलिए आइए दिखा देते, आइए आइए हम दिखा देते हैं आपको। इस इस क्वेश्चन को दिखाना बनता है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन अगर आपको नहीं दिखाएंगे ना तो फिर थोड़ा सा आपके साथ ना, एक्सेल का क्वेश्चन था ना, देखिए यहाँ पे, हाँ एक्सेल का क्वेश्चन था, ये लीजिए एक्सेल दिखा देते आपको। देखिए वेट करिए, आपको एक्सेल दिखा देते। आइए हम थोड़ा सा कीवर्ड और माउस लगा ले रहे हैं तो आपको बेहतर तरीके से दिखा देंगे। रुकिए एक सेकंड रुक जाइए, थोड़ा सा हम कीवर्ड और माउस लगा ले रहे हैं ताकि आपको बेहतरीन तरीके से दिखा देंगे। ले आए आपके लिए कीवर्ड और माउस खोल करके, ठीक है ना। चलिए अब हम ले आए आपके लिए जुगाड़। जुगाड़ मतलब जिसका ज़रूरत था, ठीक है ना। चलिए देखिए यहाँ पे, तो सबसे पहले बात क्या है, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं, ठीक है। देखिए अब क्या था हमारा इसमें, देखिए हमारा क्वेश्चन क्या था, देखिए कि हमें क्या करना है, रिप्लेस करना है एम एस एक्सेल में। तो इसके लिए हमारा जो शॉर्टकट की क्या होता है पता है, कंट्रोल प्लस में एच होता है। देखिए अब हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं, आपको पता चलेगा। देखिए जैसे ही हम यहाँ पे देखिए हम ये उठाएं, ठीक है, और इसमें क्या करेंगे, कंट्रोल। देखिए ये आपको कंट्रोल दिख रहा है यहाँ पे, कंट्रोल। इस कंट्रोल के साथ जैसे ही एच दबाएंगे ना, देखिए।
देखिए यहाँ कंट्रोल के साथ एच लिए ना तो ये चीजें हमारा आ गया, आपको दिख रहा होगा। देखिए कंट्रोल के साथ एच लिए ये चीजें आ गया। आप किससे किसको बदलना चाहते थे, देखिए कह रहा है कि फाइंड, मतलब क्या फाइंड करना चाहते, क्या बदलना है आपको। तो यहाँ पे आपको बी ओ के लिखा गया, ये इसको बदलना किससे चाहते हैं, तो रिप्लेस किससे करना चाहते हैं, तो बी डबल ओ के, इससे आप बदलना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा है क्या आपका, देखिए यहाँ पे मैं आपको पेन से समझा देता हूँ। देखिए देखिए यहाँ पे आप कर लिए, मतलब ये चीजें लिख लिए, और इसको बदलना किससे है, तो बी डबल ओ के से बदलना है। अब यहाँ पे देखिए लिखा है रिप्लेस फाइंड, मतलब फाइंड करना है कि ये कहाँ कहाँ गड़बड़ी है, तो फाइंड पे क्लिक करेंगे तो जहां जहां ये गड़बड़ी है सब जगह बता देगा। उसके बाद आप चाहते हैं कि जितना जगह गड़बड़ी है वो सब सही हो जाए, तो आप ऑल रिप्लेस पर क्लिक कर दीजिएगा, तो सभी आपका क्या हो जाएगा, तो मतलब आपका सही हो जाएगा। समझ गए बातों को? तो ये चीजें हमारा, इसके लिए शॉर्टकट की क्या आता है आपका, कंट्रोल प्लस में आपका एच है, इससे हमारा ये बॉक्स खुल जाता है फाइंड एंड रिप्लेस वाला, ठीक है, जिसे हम बदल पाते हैं। लिखिए और सही का करना वाला, हाँ ठीक है, जो गलती है ऊपर लिखना है, सही करने वाला को नीचे लिखना है, यही बात यहाँ कहा गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे और चीजें थोड़ा देख लीजिए। देखिए ये कहाँ आता है आपका, तो एडिटिंग ग्रुप के अंदर आता है। कहाँ आता है आपका एडिटिंग, देखिए आपका एडिटिंग ग्रुप जो है ना, देखिए ये आपका एक्सेल हो गया, इसमें कौन कौन ग्रुप होता है आपका, क्लिपबोर्ड होता है, फॉन्ट होता है, अलाइनमेंट होता है, नंबर होता है, स्टाइल होता है, सेल होता है, ठीक है ना, ये सब है आपका। क्लिपबोर्ड में आपका क्या होता है, कट, कॉपी, पेस्ट और फॉर्मेट पेंटर। फॉन्ट में आपका क्या होता है, बोल्ड, इटालिक होता है, अंडरलाइन होता है, आप, आप उसके बाद आपका बॉर्डर होता है, केस चेंज भी होता है। अलाइनमेंट में आपका लेफ्ट अलाइनमेंट, राइट अलाइनमेंट, उसके बाद सेंटर अलाइनमेंट, जस्टिफाई, ये सब आपका यहाँ होता है। नंबर में आपका नंबर होता है, कंडीशनल फॉर्मेटिंग होता है। यहाँ पे आपका सेल में क्या होता है, इंसर्ट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, फॉर्मेट भी बना सकते हैं, ठीक है। एडिटिंग में आपका क्या है, तो यहाँ पे सॉर्ट एंड फिल्टर, मतलब असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाने वाला काम कर सकते हैं। एडिटिंग ग्रुप के अंदर आपका सॉर्ट एंड फिल्टर भी होता है और आपका फाइंड एंड रिप्लेस भी होता है। देखिए यहीं पे आपका फाइंड एंड रिप्लेस है, जब इस पे आप क्लिक करेंगे ना तो देखिए यहाँ पे आपका आ गया ना रिप्लेस करने वाला, यहाँ फाइंड करने वाला, रिप्लेस करना है। क्या आपको फाइंड करना है, यहाँ क्लिक करिएगा तो फाइंड वाला आ गया, और उसको रिप्लेस किससे करना है, यहाँ जब क्लिक करिएगा तो उसको आप रिप्लेस करने वाला भी आ गया। समझ गए बातों को? हाँ, फाइंड के लिए कंट्रोल एफ होता है, ठीक है ना, सही बात है आप। चलिए इसी तरह से हम आपको दिखाते रहेंगे जैसे जैसे जरूरत पड़ेगा, ठीक है ना, ठीक है। क्योंकि उस दिन बहुत सारे आ, मतलब आप में से बहुत सारे लोग बोले थे कि सर जहाँ जरूरत है वहाँ जरूर दिखाइएगा हमें, ठीक है। तो इस तरीके से हम आपको दिखाते हुए भी चलेंगे, लेकिन एक ही दिन में पूरा संभव नहीं है, ठीक है। जैसे जैसे क्वेश्चन आते चलेगा हम धीरे धीरे दिखाते चलेंगे, आप इसके हैबिचुअल हो जाएंगे एक बार तो आपको बहुत बेहतर लगने लगेगा, समझ में भी बेहतर आने लगेगा। चलिए।
आगे आइए। अभी इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताइए क्या होगा। अब तो आसान हो गया होगा यार, अभी भी बहुत गर्मी है, ठीक है। क्वेश्चन का आंसर बताइए ना, अब बताइए, बताइए आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका हाँ ये हो जाएगा। और खाली फाइंड करना होता तो कंट्रोल, फाइंड के लिए क्या होता? कंट्रोल प्लस में आपका एफ होता, तो क्या होता आपका फाइंड के लिए, ठीक है। ध्यान रहे आज प्रगति बैच में क्लास होगा, ठीक है ना, प्रगति बैच में आपका आज क्लास होगा, ठीक है। कितने बजे से? नौ बजे से प्रगति बैच में आपका क्लास होगा, ठीक है। चलिए इसको तब तक हम कर लेंगे। अगला देखिए, अगला आपका फिर से एकदम बड़ी जख्मी क्वेश्चन है, ठीक है ना, जिसको आता है वो जो क्लास किया है हमारा मेमोरी के दो सेकंड नहीं लेगा उसको उड़ाने में, जो नहीं किया है उनको थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन आज सिखा देंगे। देखिए हालांकि उसमें पूरा हम स्लाइड के माध्यम से करा। देखिए क्या कह रहा है आपका, इंटरनेट से कनेक्ट करते समय आपको एक एम बी पी एस यानी कि आपका एक एम बी की डेटा ट्रांसफर की दर डैश प्रति सेकंड के बराबर होता है, तो कितने आपका बाई। यहाँ देखिए बड़ी होशियारी क्या है, बीट में भी लिखा और बाइट में भी लिखा है। और हम बराबर पढ़ाते हैं जब मेमोरी का स्लाइड तो हम कहते हैं मेरे भाई अब बीट नहीं याद रखना, बाइट याद रखना, बाइट याद रखना, बाइट याद रखना। अरे देखो अभी भी लोग बी दे रहे हैं, अरे बुरुवक बी कौन दे रहे हैं, बीट नहीं बाइट में आंसर होगा, ये कंफर्म हो जाए पहले। देखिए सबसे पहले बात हम आपको ये तो बता चुके हैं कि बीट क्या होता है, तो सबसे आपका सबसे क्या होता है जी, छोटा मेमोरी यूनिट, मेमोरी यूनिट पूछा जाता है। दूसरे नंबर पे सबसे छोटा क्या होता है आपका, निबल, निबल होता है। और एक आपका निबल में कितना बीट बताइए, चार आपका बिट्स। और एक आपका बाइट में, एक आपका बाइट में कितना, एक बाइट में आपका कितना, तो आपका आठ बिट्स या फिर आपका कितना, हाफ आपका निब्बल होता है, ठीक है ना। निब्बल को एनबी से लिख लीजिए शॉर्ट में, ठीक है, निब्बल होता है, ठीक है। अब देखिए अब आपका क्या था <clears throat> केबी एमबी, देखिए आने की एक होता है आपका केबी, उसके बाद आपका एमबी, उसके बाद आपका जीबी, उसके बाद आपका टीबी, उसके बाद आपका पीबी, उसके बाद आपका ईबी, उसके बाद आपका जोटा बाइट, जोटा बाइट, उसके बाद आपका क्या होता है योटा बाइट। इतना तक याद रखिए। इसका मतलब क्या होता है, दस के पावर आपका तीन, इसका मतलब होता है दस के पावर छः, इसका मतलब दस के पावर नौ, इसका मतलब दस के पावर आपका बारह, इसका मतलब दस के पावर पंद्रह, इसका मतलब होता है दस के पावर आपका अठारह, इसका मतलब होता है दस के पावर आपका इक्कीस, और इसका मतलब होता है दस के पावर आपका कितना, चौबीस। और ये सब किसमें होता है, बाइट में होता है मेरे भाई, बाइट में। किसमें होता है आपका, बाइट में, बीट में नहीं।
बाइट में कितना होता है ये, यानी कि बाइट में। तो नीचे सब आप इस यही तरह से आपका चलते चला जाएगा। लेकिन ये आपका किसमें है, जब डेसिमल में पूछेगा तब ये किसमें आपका रिप्रेजेंट कर रहा है, डेसिमल में, डेसिमल में। लेकिन यही चीजें डियर अगर मान लीजिए कि आपको बोल देता बाइनरी में, किसमें बोल देता, बाइनरी में, यहां बोल देता बाइनरी में, तो ये आपका क्या होता, दो के पावर में आपका दस, ये हो जाता दो के पावर में बीस, ये हो जाता दो के पावर में तीस, ये हो जाता दो के पावर में चालीस, ये दो के पावर में आपका कितना पचास, ये दो के पावर में आपका साठ, ये दो के पावर में सत्तर, और ये आपका दो के पावर में कितना होता अस्सी। इतना तक याद रख लिए तो आपका काम एकदम टकाटक हो जाएगा, कहीं भी कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं रहेगा। अब हमको आंसर बताइए, क्या पूछ रहा है, एक एमबी में कितना हो जाएगा, एमबी किधर गया, दो के पावर आपका छह बीट, ये आपका डेसिमल में, लेकिन बाइनरी में पूछा रहता तो दो के पावर बीस हो जाता। आंसर क्या हो जाएगा बताइए, अब तो बता दो मेरे भाई। B K B M B G B T B P B Z B Y B, ठीक है, क्या हो जाएगा आंसर आपका बी होगा। अभी हो, अरे अब कौन बी दे रहे हैं, हाँ अब बी दोगे तो खैरियत नहीं रहेगा आपका, समझ रहे, D D D D D D, ठीक है, गुड गुड वेरी नाइस। हाँ कम से कम समझने के बाद अगर समझ गए और इसको याद रख लिए ना तो परीक्षा में तो सही बनेगा ना। अरे अभी ये ना गलत हो रहा था, परीक्षा नहीं ना है ये, यहाँ सीख करके जाएंगे ना, परीक्षा में ठोक करके आएंगे। हाँ <laughs> ऑनलाइन कैसे पीटे, ऑनलाइन में नहीं संभव है, ठीक है। ऑफलाइन में लोग बैठे रहते ना अभी, जैसे कि ऐसे हम देख रहे हैं ना तो ऐसे देखते नीचे में होता ऑफलाइन क्लास में, कहता नहीं सर हम नहीं बताए थे, हाँ गुरु जी हम नहीं बताए थे। हाँ आइए कभी पटना में ऑफलाइन क्लास में। चलिए सर जी आप चलिए ठीक है, अब गलती का कोई चांस नहीं। हाँ अब गलती का कोई चांस नहीं, तो फिर इसका आंसर दीजिए, गलती का चांस नहीं तो सही आंसर दीजिए, दीजिए आंसर दीजिए, दीजिए बताइए आंसर, आंसर चाहिए हमको, कुछ नहीं चाहिए। देखिए करा चयनित अक्षर को सब स्क्रिप्ट बनाने के लिए कुंजी क्या होगा, दो ही गो होता है दुनिया में, कितना ची, दो ची, एगो मम्मी और एगो पापा, तो यहाँ एगो सब स्क्रिप्ट और एगो सुपर स्क्रिप्ट, ठीक है। हाँ चलिए देखिए, तो ये क्या होता है आपका सब स्क्रिप्ट, सब स्क्रिप्ट। और दूसरा आपका क्या होता है डियर, सुपर स्क्रिप्ट।
सुपर स्क्रिप्ट होता है। देखिए सब स्क्रिप्ट में क्या होता है, नीचे लाते, सब का मतलब ये होता है नीचे, और सुपर का मतलब, अरे गलती दे दिया किसी ने, गलती दिया, अरे सब स्क्रिप्ट का मतलब जैसे कि मान लीजिए कि एक्स है, इसके साथ अगर दो टाइप किए तो इसका मतलब क्या आ जाएगा, एक्स और नीचे दो आ जाएगा, इसी को बोलते हैं सब स्क्रिप्ट। और इसका शॉर्टकट की क्या होता है, तो कंट्रोल प्लस में आपका इजिकल टू के साइन। सुपर स्क्रिप्ट में क्या होगा आपका, देखिए सुपर स्क्रिप्ट है, इसके मतलब एक्स और इसके साथ दो टाइप के, तो इसके मतलब क्या हो जाएगा, एक्स के पावर में दो चला जाएगा, इसको क्या बोलते हैं, सुपर स्क्रिप्ट। और ये आपका क्या होता है, सी कंट्रोल प्लस में आपका शिफ्ट और प्लस प्लस का साइन, ठीक है ना। चलिए, या इसको ऐसे भी लिखते, देखिए इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कंट्रोल और इजिकल टू, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कंट्रोल शिफ्ट और एगो प्लस, बस ऐसे भी लिख सकते हैं, दोनों सही है, दोनों सही है, ठीक है ना, दोनों सही, सब स्क्रिप्ट सुपर स्क्रिप्ट दोनों सही है, दोनों दोनों दोनों, ऑल आर करेक्ट। हाँ सर ये सब शंखनाथ बैच में ही पढ़ा दिए थे। हाँ तो बैच में तो पढ़ाई नहीं करेंगे जी, बैच में पढ़ाई नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए हाँ ये सब पढ़ा दिए, अरे सब पढ़ा दिए, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे जो पहले हमसे पढ़ लिया वो रिवीजन करें, जो लोग नहीं पढ़े हैं पहले हमसे वो लोग भी अच्छे से सीखें, ठीक है। चलिए आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन आपका ए। अगला देखिए, चलिए बताइए अगला क्वेश्चन का आंसर बताइए। गुरु जी सबका शॉर्टकट की, सबका शॉर्टकट की बता देंगे आपको, टेंशन ना लीजिए, सबका बता देंगे, बता देंगे, बोले हैं बता देंगे मतलब बता ही देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए करा ms word में आपका इंडेंट के पैराग्राफ को बढ़ाने के लिए शॉर्टकट की कौन सा है, ठीक है। देखिए कह रहा है क्या, ms word, ms word खोल के दिखाएं, उसमें इंडेंट को बढ़ा करके दिखाएं एक बार। चलिए आइए दिखाते हैं। देखिए हम पहले मोटा मोटा समझा देते हैं आपको। देखिए मान लीजिए कि एगो आपको पेज है जिसमें आप कुछ भी लिखे चाहते हैं, लिखा हुआ चीज को इधर उधर घसकाएं, समझ रहे, इधर उधर घसकाएं, तो उसी घसकाते हैं जो जगह छूट जाता है ना, उसी को इंडेंट कहते हैं सिंपल भाषा में, समझे, उसी को क्या कहते हैं, इंडेंट कहते हैं। तो आइए हम आपको मतलब यहाँ बता दें, हालांकि पहले ये बता देते हैं, उसके बाद हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखा देते हैं। देखिए क्या हो जाएगा आपका, कंट्रोल प्लस में आपका क्या होता है, एम होता है। ये किसके लिए था, इंडेंट के लिए। जैसे कि मान लीजिए कि ये आपका कोई पेज था, कोई पेज था और आप यहाँ से ए बी सी डी कुछ भी मतलब लिखे हुए थे, ठीक है, कुछ भी लिखे हुए। आप चाहते हैं ना कि ये घसक करके और इधर आ जाए, आप चाहते हैं कि यहाँ से पहले था और अब यहाँ से शुरू हो जाए ए बी सी डी, तो ये जगह जो छोड़ रहे हैं ना, यही जगह जो छोड़ रहे हैं, यही क्या कहलाता है आपका, यही आपका इंडेंट कहलाता है। क्या कहलाता है आपका, इंडेंट कहलाता है।
इंडेंट कहलाता है। क्या इंडेंट? आइए हम आपको दिखाते हैं। आइए ms word का क्वेश्चन था ना, देखिए आइए हम आपको ms word ओपन कर दिए, ये ब्लैंक पेज ले लिए, यही आपका क्या ms word, यही आपका क्या ms word है डियर, ठीक है ना, समझ गए। अब देखिए इसमें हम जैसे जैसे आगे चलेंगे आपको बहुत कुछ धीरे धीरे दिखाते चलेंगे, ठीक है ना। देखिए आइए हम कुछ चीजें यहाँ दिखाते, देखिए सबसे पहले ms word में आप सबसे जो ऊपर में देख रहे हैं तो बाय डिफॉल्ट पूछा जाता है ms word में बाय डिफॉल्ट किस नाम से आपका डॉक्यूमेंट सेव होता है, तो बाय डिफॉल्ट जो आपका सेव होता है, हम नीचे में लिख रहे हैं यहाँ पर करके, देखिए आपका ms word में बाय डिफॉल्ट, बाय डिफॉल्ट जो डॉक्यूमेंट का नाम, डॉक्यूमेंट नेम जो होता है ये क्या होता है आपका, तो डॉक्यूमेंट वन होता है, डॉक्यूमेंट आपका वन होता है। क्या होता है, पूछा गया प्रश्न, ठीक है ना। बाय डिफॉल्ट क्या होता है आपका, तो आपका डॉक्यूमेंट वन होता है, ध्यान रखिएगा। क्या होता है बाय डिफॉल्ट, डॉक्यूमेंट वन के नाम से आपका ये सेव रहता है बाय डिफॉल्ट, ठीक है ना, डॉक्यूमेंट वन। अब आगे बढ़ाएंगे तो डॉक्यूमेंट टू थ्री ऐसे आपका होते हुए चला जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ देखिए डॉक्यूमेंट मतलब ये टाइटल बार होता है, इसको क्या बोलते हैं, ये कहाँ होता है आपका सबसे ऊपर में आपका टाइटल बार में, यहाँ कहाँ होता है ये आपका टाइटल बार में, देखिए टाइटल आपका बार होता है। उससे नीचे आपका क्या होता है मेन्यू, मेन्यू में आपका क्या होता है फाइल मेन्यू हो गया, home, insert, draw, design, layout, reference, mailing, review, view and आपका हेल्प। किसी दिन मेलिंग का क्वेश्चन आएगा ना तो पूरा बता देंगे, मेलिंग से भी प्रश्न आता है। उसके बाद इसके अंदर ग्रुप, जैसे कि मान लीजिए कि होम के अंदर क्या क्या आता था, क्लिप बोर्ड आता है, फॉन्ट आता है, पैराग्राफ आता है, स्टाइल आता है, एडिटिंग आता है, ये सब किसके अंदर आता है आपका होम के अंदर आता है। उसीलिए अलग अलग जब हम यहाँ पे मेन्यू को खोलेंगे तो सब मेन्यू के लिए आपका अलग अलग रिबन खुलता है, ठीक है। और हमारा क्वेश्चन क्या था अभी के लिए, इसको पहले देख लेते। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या था अभी के लिए, देखिए कह रहा है कि आपका इंडेंट की बात कर रहा है, तो हम सबसे पहले कहाँ चले, इंडेंट के ऊपर चलते हैं। देखिए अब देखिए इंडेंट के लिए मान लीजिए कि यहाँ अगर हम कुछ लिखे रहते, देखिए हम एगो पैराग्राफ ले लेते हैं पहले, ठीक है। मान लीजिए विकीपीडिया से हम कोई भी पैराग्राफ ले लेते हैं, ठीक है ना, यहीं से इसी को कॉपी कर लेते। देखिए ऐसे समझाने के लिए, मतलब इसका हमें कोई मतलब मतलब नहीं है इसे, ठीक है ना, जस्ट हम समझाने के लिए ले रहे हैं। कंट्रोल प्लस में सी से इसको कॉपी कर लिए, ठीक है। अब हम यहाँ आएंगे, इसको पेस्ट कर लेंगे। देखिए यहाँ आए और यहाँ पे हम कंट्रोल प्लस में भी कर लिए, कंट्रोल प्लस में भी कर लिए तो हमारा क्या हो गया, ये पैराग्राफ को पेस्ट हो गया, ठीक है। अब देखिए जैसे ही मान लीजिए कि हमारा यहाँ अभी कर्सर है, और देखिए कंट्रोल प्लस में हम किसका यूज करेंगे, एम का। देखिए कंट्रोल प्लस में एम का यूज करेंगे, ये पे देखिए पैराग्राफ घसक रहा है, इधर घसक रहा है, तो यही जो आपका जगह छूट रहा है ना, इसी को क्या बोलते हैं, इंडेंट बोलते हैं। तो कंट्रोल प्लस में एम जो होता है आपका, ये आपका होता है इंडेंट के लिए, मतलब कहने का मतलब पैराग्राफ को इधर घसकाने के लिए। अब समझ गए बातों को, अब समझ गए ना, कंट्रोल प्लस में क्या होता है, एम होता है, ये आपका कीबोर्ड में हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़े, अब हम अपना फिर से ओरिजिनल क्वेश्चन पे आ जा रहे हैं।
समझ गया ना आप कैसे होता है, कंट्रोल प्लस एम कैसे हुआ समझ गए? हाँ इजकल टू रैंड लेते हैं ना फार्मूला लिखने के लिए, हाँ ठीक है ठीक है, इजकल टू रैंड लेते तो हमारा पैराग्राफ आ जाता, ठीक है। चलिए हाँ इजकल टू रैंड और ब्रैकेट लेते तो हमारा पैराग्राफ आ जाता, कोई दिक्कत नहीं। चलिए यहाँ देखिए, समझ गया बात तो। अगला देखिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी। अगला आज का लास्ट क्वेश्चन है, बताया जाए डियर, बताया जाए, बताइए आंसर बताइए। कह रहा है ms word के किस टैब में आपका कट कॉपी पेस्ट जैसे विकल्प पाया जाता है, कहाँ पे होता है कट कॉपी पेस्ट? आइए एक बार और हम आपको ms word दिखा देते हैं, आइए आपको अपने आप ही आंसर पता चल जाएगा, आइए दिखा देते हैं। देखिए देखिए तब पूछ रहा है क्या कट कॉपी पेस्ट, तो इसको सबसे पहले हम इधर की तरफ ले आते हैं। देखिए देखिए यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पे कुछ भी सेलेक्ट कर लिए, जैसे कि मान लीजिए इसी को सेलेक्ट कर लिए, ठीक है ना। जब इसको सेलेक्ट कर लिए तो आप क्या देख रहे हैं, होम मेन्यू के क्लिप बोर्ड ग्रुप में, होम मेन्यू के क्लिप बोर्ड ग्रुप में आपका कट भी है, कॉपी भी है, पेस्ट भी है, फॉर्मेट पेंटर भी है, सब कुछ है कि नहीं है? है। तो यहाँ पे ही आपका क्या है देखिए, ये आपका मान लीजिए कि इसको सेलेक्ट कर लिए, जब सेलेक्ट करिएगा तब ये सब आपका खुलेगा, ठीक है ना, मतलब आपका मतलब विजुअल होगा, पहले सेलेक्ट करिएगा तब ना कॉपी और कट आपका विजुअल होगा, ठीक है ना। तो देखिए यहीं पे आपका क्या देखिए, यहाँ पे आपका क्या है, सबसे पहले आपका कहाँ जाना पड़ेगा, तो होम मेन्यू में, मेन्यू में जाना पड़ेगा। होम मेन्यू में जब आप चले गए तो यहीं पे आपको क्या मिलेगा, कट। अगर कट के लिए क्या आता है शॉर्टकट की, तो कंट्रोल प्लस में आपका एक्स होता है, और कॉपी के लिए क्या होता है आपका, कंट्रोल प्लस में आपका भी, सॉरी कॉपी के लिए कंट्रोल प्लस में आपका सी होता है, कंट्रोल प्लस में सी। और पेस्ट के लिए क्या होता है, पेस्ट के लिए क्या होता है, कंट्रोल प्लस में आपका क्या होता है, भी होता है, ठीक है ना। तो ये आप याद रखिएगा। तो कट कॉपी पेस्ट कहाँ है आपका, होम मेन्यू के क्लिप बोर्ड ग्रुप में। और ये क्लिप बोर्ड ग्रुप क्या होता है, एक आपका टेम्पररी स्टोरेज होता है। क्या होता है आपका, टेम्पररी स्टोरेज, मतलब अस्थायी आपका स्टोरेज होता है, इसको बोल सकते हैं टेम्पररी, टेम्पररी स्टोरेज, टेम्पररी आपका स्टोरेज होता है। क्या होता है आपका, टेम्पररी स्टोरेज होता है। समझ गए बातों को, ठीक है। अब तो आप आंसर दे दीजिएगा ना। चलिए चलिए आगे आइए, आगे ऐसे धीरे धीरे और भी कई सारे चीजें हम आपको दिखाते चलेंगे, यानी कि प्रैक्टिकल का दर्शन कराते चलेंगे, ठीक है। चलिए अब अगला समझ, इसको हटा दें। इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या हो जाए, कहाँ जाना पड़ेगा बताइए, अब तो बता दीजिए कहाँ जाना पड़ेगा। होम मेन्यू के अंदर हमारा क्या मिलेगा, तो in which tab the M S Word, क्या आपका कट कॉपी और पेस्ट कहाँ पे अवेलेबल है। तो देखिए यहाँ भी मैं लिख देता हूँ क्योंकि यही तो आपका पीडीएफ जाएगा। देखिए तो आपका कट के लिए क्या होता है, कंट्रोल प्लस में आपका एक्स, कॉपी के लिए क्या होता है आपका कंट्रोल प्लस में आपका सी, और पेस्ट के लिए, पेस्ट के लिए आपका क्या होता है, कंट्रोल प्लस में आपका भी होता है। बस ये याद रखिए, ये कहाँ होता है आपका, क्लिप बोर्ड ग्रुप में होता है। ये कहाँ होता है आपका, होम मेन्यू। सबसे पहले मेन्यू कौन सा होगा आपका, तो होम मेन्यू। और ये कौन से ग्रुप में होगा, ग्रुप में कौन सा होगा? तो क्लिप बोर्ड, क्लिप बोर्ड ग्रुप में। तो ये भी पूछा जाता है कौन से ग्रुप, तो क्लिप बोर्ड, और मेन्यू कौन सा? तो होम मेन्यू में, ठीक है ना। आप सभी लोग एग्जैक्ट टाइम पे जुड़िए आठ बजे, कुछ लोग बाद में आते हैं, वो क्वेश्चन आपका छूट जाता है ना। तो एग्जैक्ट टाइम पे आप जुड़िए, कितने बजे जुड़ना है? आठ बजे आपको जुड़ना है और कंप्यूटर को इस लेवल तक पहुंचाना है कि चाहे BSPCL हो, बेल्ट्रॉन हो, सिविल कोर्ट हो, रेलवे हो, एसएससी हो, कोनो हो, तो आपको बेड़ा पार लग जाएगा, ठीक है ना। और अगर आप और बेहतरीन तरीके से तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे कंप्यूटर का बैच भी अवेलेबल है, ठीक है, जिसमें आपको पूर्ण तरीके से पूरा थ्योरी पढ़ाया जाएगा। एक बार अगर आप पढ़ लेते हैं तो आप समझिए सिर्फ कंप्यूटर का एग्जाम देने लायक नहीं, पढ़ाने लायक भी बन जाएगा, मैं इतना कह रहा हूँ आपको, ठीक है ना। एक बार अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं, ठीक है, अगर आप बेल्ट्रॉन की तैयारी कर रहे हैं तो आप जुड़ सकते हैं किससे, तो हमारे इस बैच से, ठीक है। और कई लोग कह रहे थे सर इसमें मटेरियल कैसे मिलेगा, अरे आप जा करके एक बार खोल के तो पहले देखिए, आपका दिल खुश हो जाएगा। इस तरीके से मटेरियल है। पहले प्रिंटेबल बाइलिंगुअल बोर्ड पीडीएफ, पहले प्रिंटेबल पीडीएफ है बाइलिंगुअल, उसके बाद बोर्ड पीडीएफ जो पढ़ाई होता है वो है, उसका सारा वीडियो है, समझ गए। अभी ये स्टार्ट हुआ है, तीन क्लास हुआ है और चौथा क्लास होगा, चौथा या पांचवा क्लास आज आपका इसका चलेगा, ठीक है, बुक का। आ कंप्यूटर का रामबान बैच में अभी दो क्लास हुआ है मेमोरी का। अगर आप में से कोई भी BSPCL की तैयारी करते हैं तो आप रामबान से जुड़ सकते हैं। जो रामबान बैच आपका किसके किसके लिए है, कंप्यूटर और ट्रेड दोनों के लिए। तो कंप्यूटर के लिए मैं खुद पढ़ाऊंगा, ट्रेड आपको इंजीनियर आशीष सर पढ़ाएंगे। दोनों बैच का नाम आपका रामबान ही है। मिनिमम कॉस्ट में बेहतर क्वालिटी आपको डिलीवर किया जाएगा, टेंशन आपको नहीं लेना है, ठीक है। चलिए ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं, ठीक है। बोर्ड पीडीएफ अभी डलवा देंगे, ठीक है। एक दो दिन अ, मतलब लॉक हो गया था बोर्ड पीडीएफ गलती से। हाँ, अभी प्रगति बैच में चलेगा, जो भी प्र-, प्रगति बैच के जो विद्यार्थी हैं अभी जुड़ जाएंगे हमसे दस मिनट के अंदर में। अभी आठ पचपन हो रहा है ना, और नौ पाँच तक हम उसमें आ जाएंगे, ठीक है। तब आप लोग भी थोड़ा पानी उनी पी लीजिए, थोड़ा हम भी पानी पी लेते, थोड़ा सांस ठीक से ले ले, ठीक है ना, एक घंटा से बोल रहे हैं, ठीक है ना। चलिए ठीक है, तो मिलते हैं दस मिनट में प्रगति बैच में, ठीक है। चलिए, हाँ, प्रगति बैच का आज कंटेंट तैयार करवा लिए हैं, ठीक है ना। एक्चुअली जो कर, करते थे पहले उनका कुछ इमरजेंसी हो गया तो इसलिए अवेलेबल नहीं है, दूसरे लोगों से करवाए हैं, ठीक है ना। चलिए ठीक है, चलिए okay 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 dear okay. चलिए अभी मिलते हैं प्रगति बैच में जस्ट दस मिनट में, अब टाइम हो चुका है। Thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।